दोंग पाखंड अंदविस्वास नजाने लोग क्या क्या बोलते हैं लेकिन मैं उन लोगों को बोलना चाहूंगा कि ओम बना ही नहीं बलकि कई लोग थे जो फरिस्ते हैं जो मरने के बाद भी लोगों की रक्षा करते हैं इसी में सामिल है बाबा हरबजन सिंग जिसे इंडियन आर्मी भी मानती है अगर आपको बाबा हरबजन सिंग के बारे में पता नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में बाबा हरबजन सिंग के नाम के नीचे एक लिंक है जिसे क्लिक करके उनके बारे में जान सकते हैं पर आज मैं आपको कोई कहानी या गटना बताने नहीं आया हूँ बलकि उनको फटकार लगाने आया हूँ जो कहते हैं कि ओम मना फ्रॉड है या कहते हैं कि अंधि विश्वास फैलाया जा रहा है तो आपको इस वीडियो के बाद पक्का विश्वास हो जाएगा कि ओम मना का अस्तित्व ह और हमेसा रहेगा ये वीडियो चंडीगड के PGI होस्पिटल का है जहां रात में गैट के साइड पर एक वीलचियर है जो खुद से आगे बढ़ती है और गैट के सामने से गुजर कर आगे निकल जाती है उसी दोरान सेकृरिटी गार गैट से बाहर निकलता है जो ये देखकर दंग रह जाता है वीडियो को देखकर एक बार लगता है कि कई किसी ने सरारत तो नहीं किये या फिर कोई आटोमेटिक वीलचियर तो नहीं थी PGI होस्पिटल के सेकृरिटी ओपिसर ने दोनों ही एंगल से जांच की गटना से क्या वास्ता तो आपको बता दू कि सन 1988 में जब ओमना के साथ दुरगटना हुई थी और इसके बाद जब उनकी बुलेट को पुलिस ने हिरासत में लिया था तब कुछ इसी प्रकार की बुलेट बाइक अपने आप चलकर चोटिला दाम वाली जगह पर आई थी अफसोस इस बात का है कि उस वक्त टेकनोलोजी पावरफूल नहीं थी वरना उन नास्तिकों को मैं वीडियो दिखा कर तमासा जरूर मारता मैं उन अतत्त्वों से कहना चाहूंगा कि कमेंट करते वक्त एक बार जरूर सोच लिया करो एक अतत्त्व ने तो कमेंट किया कि छोटिला में व्यपार को बड़ावा देने के लिए मन गड़त कहानिया बना कर लोगों को गुमरा किया जा रहा है तो सुन कई लोगों की ओमबना ने फरिस्ता बनकर मदद की है और कई लोगों ने उनने साक्षात देखा भी है मैं अंत में एकी बात बताना चाहूंगा कि इंडियन आर्मी तो अंद्विस्वासी नहीं हो सकती पर वो क्यों बाबा हर्बजन जिंग को मान रही है इस वीडियो में ये विल्चेर कैसे अपने आप चल रही है बस यही काफी है उन अतत्वों को समझाने के लिए बाकि सुदरने वाले अतत्वा लगबग सुदर जाएंगे बाकि तो गंगा के गाट पे ही जाकर सुदरेंगे आपका उन वद्र कमेंट करने वाले कीडों पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं जयों मनारिसा